अस्सलाम फ्रेंड्स, आप सबको आपके अपने चैनल MZR FOOD GHR में खुश आमदीद कहता हूँ। आज जो हम रेसिपीज़ तैयार करने जा रहे हैं वो बनने वाली है बहुत ही कमाल की और tasty लाजवाब beef nihari. वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जिसने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से कर दें सब्सक्राइब और घंटी के बटन को कर दें प्रेस। चलें जी वीडियो शुरू करते हैं। मसाले सारे ले लिए हमने, सुरख मिर्च, हल्दी, नमक, कड़ी पत्ता, दालचीनी, काली मिर्च और धनिया पाउडर। अब हमने दालचीनी वो शामिल कर ली है, साथ ही कड़ी पत्ता एक अदद वो शामिल कर लेंगे और साथ ही हमने छोटी इलायची ये शामिल कर ली है और साथ बाकी मसाले शामिल कर लेंगे। खुश्क धनिया एक चम्मच, काली मिर्च एक चम्मच और ज़ीरा इसकी भी एक ही चम्मच। ये सारे अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लेंगे, पाउडर बना लेना है, दादर नहीं रहने देनी। और साथ ही एक चम्मच नमक की शामिल कर लेंगे और एक ही चम्मच हल्दी पाउडर इसकी शामिल कर लेंगे। और साथ ही साथ हम सुरख मिर्च पाउडर इसकी भी एक चम्मच शामिल कर लेंगे। आज की रेसिपीज़ हमारी बहुत ही कमाल की बनने वाली है, वीडियो पूरी देखें, मिस मत करें। मशीन बंद कर लिया, अब इसे हम अच्छे तरीके से ग्राइंड कर लेंगे। सफ़ूफ बनाना है। और वीडियो अच्छी लगी तो दोस्तों से शेयर भी करना। देखें जी सफ़ूफ रेडी हो चुका है। हमने बीफ को अच्छे तरीके से धो लिया है और पाँच मिनट के लिए स्टीम भी कर लिया है। अब साथ ही हमने एक कप ऑयल का शामिल कर लिया है। अब हम बीफ को शामिल कर लेंगे। इससे ब्राउन होने देते हैं। स्टीम फिर तीन मिनट के लिए रख दिया है लो आंच पे। देखें जी साथ ही हम थोड़ा सा ऑयल इसमें निकाल लिया है जो लास्ट पे हम इसे तरी इसकी तैयार करेंगे। अब हम एक इसमें एक चम्मच बटर की शामिल कर लेंगे। इससे जायका माशाल्लाह लाजवाब बनने वाला है जी। अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। बहुत ही कमाल की रेसिपी बनती है। अच्छे तरीके से मिक्स करते जाइएगा। साथ ही एक चम्मच लहसुन, अदरक और हरी मिर्च इसका पेस्ट शामिल कर लिया है। साथ ही अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। बहुत ही लाजवाब खुशबू अभी से आना शुरू हो चुकी है।
और साथ ही हमने जो मसाले तैयार किया था सफ़ूफ़ वो शामिल कर लेंगे। इसका तो जी माशाल्लाह अपना ही लाजवाब खुशबू और जायका है। घर में नॉर्मली ये हर चीज़ें मौजूद होती हैं, कोई स्पेशल कोई चीज़ नहीं इसमें शामिल कर ले, मगर ग्राइंड करने से अच्छे तरीके से बहुत ही लाजवाब टेस्ट और खुशबू आनी शुरू हो चुकी है। अच्छे तरीके से मिक्स कर लें। और मसाला काफ़ी भून चुका था, खुशबू आ रही थी, तो हमने थोड़ा सा पानी शामिल कर लिया इसमें और साथ ही साथ अच्छे से मिक्स कर लिया। देखें जी, फिर हम तीन से चार मिनट के लिए स्टीम करते हैं। वीडियो स्किप कर दी बीच में, तीन चार मिनट हो चुके हैं। अच्छे तरीके से मिक्स कर लें और साथ ही अब हम इसमें पानी शामिल करेंगे, डेढ़ गिलास। बहुत ही कमाल की ये जी रेसिपी है और सुबह का नाश्ता इससे हो, Nihari से, और साथ नान हो, माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। साथ ही आटा आस्ता आस्ता से मिक्स करते जाइएगा और साथ अच्छे तरीके से हिलाते जाइएगा, नहीं तो बबल बनने शुरू हो जाएंगे। देखिए माशाल्लाह गाढ़ा हो चुका है, ग्रेवी टाइप तैयार हो गया है। माशाल्लाह जी हमारी Nihari रेडी हो चुकी है। बीच में हमने वीडियो स्किप कर दी है और तीन चार मिनट के लिए स्टीम किया था, ये रेडी हो गई है। अब इसे एक बाउल में निकाल लिया है और साथ में वही हमने जो कुकिंग ऑयल पहले निकाला था उसे फ्राई पैन में शामिल कर लेंगे और उसमें एक चम्मच सुर्ख मिर्च पाउडर शामिल कर लेंगे। कश्मीरी मिर्च भी हो तो माशाल्लाह सुबहान अल्लाह। ये जी हमारा तरी वो रेडी हो चुकी है, हमने इसे छान लिया था। देखिए माशाल्लाह सुबहान अल्लाह, अल्लाह की क्या कुदरत है जी, बहुत ही लाजवाब तैयार हो चुका है। ऊपर हम हरा धनिया कटा हुआ इसके पीसेस वो शामिल कर लिए, साथ ही हरी मिर्च और अदरक के पीस। माशाल्लाह लाजवाब हमारी beef nihari रेडी हो गई है। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें। नेक्स्ट वीडियो तक के लिए मुबशर फरीद को इजाज़त दें। अल्लाह हाफिज़।